मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में प्रॉब्लम क्या होती है कि वहाँ पर एक बिल्डिंग दूसरी बिल्डिंग का रास्ता बंद कर देती है, कोई धूप बंद करती है, कोई हवा बंद करती है। हर कोई बिल्डर अपने जो है लोकेशन को समझाने के लिए, सजाने के लिए और उसको बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए उसको इस तरह से वहाँ पर बिल्डिंग्स बनाता है जिससे कि हर बिल्डिंग दिखाई पड़े सामने रोड पर चलने वाले लोगों को। लेकिन एक बिल्डिंग दूसरी बिल्डिंग की एनर्जी को छीन लेती है और वहाँ पर प्रॉब्लम आती है बहुत ज़्यादा। यानी आपका जिस मकान में, जिस फ्लैट में, जिस अपार्टमेंट में आप रहते हैं, अगर वहाँ पर आपको सूरज की धूप सुबह की नहीं मिलती है, प्रॉपर हवा नहीं मिलती, बारिश की बूंदें आपके घर में नहीं आती हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं वहाँ पर आपको एनर्जी में कमी आ जाती है। नमस्कार साथियों, मैं हूं डॉक्टर आनंद भारद्वाज, आपका जाना पहचाना Vastu Consultant, और आप अपना खास कार्यक्रम देख रहे हैं जिसका नाम है Vastu for myth and reality. साथियों, इस कार्यक्रम में हम लेते हैं वो सब के सब पॉइंट जिस जिसके बारे में आपको जो है बहुत ज़्यादा नॉलेज होती नहीं, लेकिन आप विश्वास करते हैं वास्तु में बहुत ज़्यादा और आपको एक अच्छा Vastu Consultant ढूंढना ज़रूरी होता है। साथियों, आज हम बात करेंगे ग्रेटर नोएडा वेस्ट में। ग्रेटर नोएडा वेस्ट में ये वास्तु कंसल्टेंसी की बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ रही है क्योंकि वहाँ पर जो है मशरूमिंग हो रही है हाई राइज बिल्डिंग्स की। बहुत सारी बिल्डिंग्स हर रोज़ नई नई बिल्डिंग वहाँ पर आ रही हैं, बहुत सारे फ्लाईओवर और बहुत सारे वहाँ पर पेरिफेरल रोड्स क्रिएट हो रहे हैं। इसके साथ साथ वहाँ पर बढ़ रही है जनसंख्या बहुत ज़्यादा, और क्योंकि लोगों को शहर में, महानगरों के अंदर जैसे कि दिल्ली के अंदर, New Delhi के अंदर या आसपास के बड़े बड़े शहरों के अंदर जगह नहीं मिलती रहने के लिए, तो वो ऑटोमेटिकली उनको जाना पड़ता है थोड़ा सा शहर से बाहर। साथियों को बुराई नहीं है महानगर से हट के ऐसे शहरों में जाने के लिए जहाँ पर कि आपको बहुत खुली जगह मिलती रहने के लिए, और वहाँ पर बड़े बड़े बिल्डर्स ने बना रखी है अपनी बहुत ऊंची ऊंची बिल्डिंग, वहाँ पर बन रहे हैं बहुत सारे अपार्टमेंट्स और बहुत सारे वहाँ पर फ्लैट अवेलेबल हैं। साथ ही वहाँ पर एम्पल अपॉर्चुनिटीज़ हैं आपके लिए चूज़ करने के लिए। एक से एक अच्छे से अच्छे बिल्डर्स वहाँ पर हैं और एक अच्छे से अच्छे आपको अपार्टमेंट मिल जाएंगे और वो भी आपके जो अफोर्डेबल प्राइसेस के अंदर मिल जाएंगे। लेकिन जहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी हाई राइज बिल्डिंग इकट्ठी होती हैं, जहाँ पर मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बनती हैं साथियों, वहाँ पर एनर्जी वाइब्रेशंस के चलने का रास्ता बदल जाया करता है। जैसे एक बिल्डिंग दूसरी बिल्डिंग के सामने की धूप को बंद कर देती है और यहाँ तक कि जो नीचे की लो लाई जोन सी होती हैं बिल्डिंग, वहाँ पर वहाँ पर धूप आ नहीं पाती बहुत बार, कहीं पर हवा नहीं मिल पाती, कहीं पर हमें सनरेज नहीं मिल पाती, कहीं पर हमें अच्छी हवा नहीं मिल पाती। तो क्या है कि बहुत सारे एनर्जी, बहुत सारे वाइब्रेशंस जो अपार्टमेंट होते हैं, मल्टी स्टोरी अपार्टमेंट होते हैं, वहाँ पर हमें वो नहीं मिल पाती। और तब क्या होता है, शुरू होता है हमारे सामने समस्याओं का शुरू होना, यानी कि एक से एक समस्याएं हमारे सामने आनी शुरू होती हैं, जिसमें सबसे बड़ी समस्या होती है हमारी हेल्थ की प्रॉब्लम। जिस घर में अच्छी ऊर्जा नहीं आती, जिस घर में अच्छी तरह से सुबह की धूप नहीं आती, जहाँ पर कि ताज़ी हवा नहीं आती, साथियों बारिश की बूंदों का आप आनंद नहीं ले पाते, वहाँ पर आपको एनर्जी की कमी मिलेगी, वहाँ पर आपको ऊर्जाएं पूरी नहीं मिलेंगी। और जहाँ पर हमें ऐसी प्राकृतिक एनर्जी नहीं मिलती, जहाँ पर हमें नेचुरल वाइब्रेशंस नहीं मिलते, वहाँ पर वास्तु में हमारे पास एक ऐसा आ, हमारे पास ऐसी आर्ट होती है जिससे कि हम Vastu Consultant उस जगह की नेगेटिव वाइब्रेशंस को पॉजिटिव वाइब्रेशंस में कन्वर्ट करने में आपको गाइड आपको गाइड करते हैं। छोटी छोटी चीज़ें ऐसी होती हैं जिसमें कि वास्तु करेक्शंस विदाउट डिमोलिशन आप कर सकते हैं। आज तक ना ना तो कोई फ्लैट वास्तु से बना और ना कभी बनेगा साथियों, क्योंकि जगह की कमी होती है और हर जितने भी आर्किटेक्ट होते हैं हर एक का डिज़ाइन डिफरेंट डिफरेंट होता है और एक फ्लैट जो है दूसरे फ्लैट का हमेशा मिरर इमेज होता है। नोएडा में और ग्रेटर नोएडा में, ग्रेटर नोएडा वेस्ट में खास तरीके से बहुत ज़्यादा काम करती है, क्योंकि कोई भी फ्लैट वहाँ पर वास्तु के हिसाब से मैंने बना हुआ नहीं देखा। और वैसे भी साथियों बनना बहुत मुश्किल है, कोई भी फ्लैट या अपार्टमेंट कभी भी वास्तु से नहीं बनता। आप अपना मकान, अपनी कोठी, अपने विला को वास्तु से आराम से डिज़ाइन कर सकते हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि आप अगर एक अच्छे वास्तु कंसल्टेंट की सलाह लेते हैं, उसको बुलाते हैं, तो आपको बहुत अच्छी एडवाइस मिलती है, जिसमें कि हम आर्टिफिशियली या ऐसे बहुत सारे तरीके होते हैं जिससे कि नेगेटिव वाइब्रेशंस को हम ब्लॉक कर देते हैं घर में आने से और पॉजिटिव वाइब्रेशन को क्रिएट कर देते हैं। अब इसका मेथड क्या होता है ये भी आपको बता देते हैं कि बहुत सारे कमरे के अंदर कौन से कलर्स होने चाहिए, आपकी विंडोज़ कैसे होने चाहिए, विंडो पे ग्लासेस कैसे होने चाहिए, कलर्स कौन से होने चाहिए, पर्दे कैसे होने चाहिए आपके घर के, फ्लोरिंग कैसी करेंगे, कौन कहाँ पर बैठेंगे, कहाँ पर बैठ के पढ़ाई करेंगे, कहाँ पर खाना बनाएंगे, कहाँ पर आप अपना पैसा रखेंगे और कहाँ पर हमारे घर का पूजा स्थान होगा। साथियों, जितने भी एनर्जी वाइब्रेशंस हैं उन सबको कंट्रोल करने का बहुत आसान तरीका है। इसके लिए कोई आपको बहुत ज़्यादा कोई तोड़फोड़ नहीं करनी पड़ती, कोई आपको महंगा सामान मार्केट से परचेज नहीं करना, तंत्र मंत्र नहीं करना आपको, और इसके लिए आपको कोई वहम भी मार्केट अपने माइंड में क्रिएट नहीं करना। बहुत अच्छी तरह से बड़े आराम से सबल एनर्जीज को हम के साथ में प्ले करना बहुत ईजी होता है। लेकिन ज़रूरी यह है कि आपका वास्तु कंसल्टेंट बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट हो, क्वालिफाइड हो, ट्रेंड हो और साथ में वो मैच्योर्ड भी हो और उसके मन में ये बात हो कि वो ऑनेस्टली आपको एडवाइस कर देगा। साथियों, अगर आपको जीवन में कभी भी कोई ऑनेस्ट वास्तु कंसल्टेंट मिल जाता है, इसका मतलब आप बहुत भाग्यशाली हैं। तो अगर आपने भी कोई फ्लैट नया परचेज़ किया या परचेज़ करने जा रहे हैं या उसमें रहना शुरू कर दिया है और आपके मन में आती है ये बात कि आप अपने घर के अंदर जो है पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट करें, या आपको ऐसा लगता है कि वहाँ पर आपको साउंड स्लीप नहीं आ रही, हेल्थ प्रॉब्लम आ रही है या बच्चे वहाँ पर स्टडी नहीं करते हैं और आपको ऐसा लगता है कि आपको किसी वास्तु कंसल्टेंट की एडवाइस लेनी चाहिए, तो साथियों आप मुझे ज़रूर याद करें। मैं आता रहता हूँ, पूरे वर्ल्ड में घूमता हूँ, पूरे इंडिया में जाता हूँ। जैसे आप मेरे पास कॉल करेंगे मैं आपके पास आऊँगा और वहाँ पर आने के बाद में सारे जितने भी वहाँ पर नेगेटिव और पॉजिटिव वाइब्रेशंस हैं आपको सब नोट कराऊंगा और कैसे उनको दूर करेंगे बिना डिमोलिशन के, बिना कंस्ट्रक्शन के, बिना डिमोलिशन के और बिना तोड़फोड़ के। साथियों, मेरे हाथ में एक मीटर देख रहे हैं, मेरे पास एक सेंसर है, मीटर है, जिससे कि हम छुपी एनर्जीज को चेक कर लेते हैं। इसी तरह के मेरे पास और भी बहुत सारे मीटर हैं, सेंसर हैं, स्कैनर हैं, जिसमें कि हम टेलरिक एनर्जी को चेक करते हैं, आसपास के वाइब्रेशन को चेक करते हैं, हेल्थ के लिए जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती हैं, जितनी भी वाइब्रेशन उनको चेक करते हैं और फिर उसके बाद आपको प्रैक्टिकल ईजी सोल्यूशन देते हैं, जिसके लिए आपको कोई भी खर्चा नहीं करना पड़ता खास, और बहुत छोटी छोटी होम रेमेडी से ठीक कर लेते हैं हर मकान को। इसके साथ साथ आपको सपोर्ट सर्विस भी मिलती है। In case of any question, अगर आपके पास मन में कोई क्वेश्चन आता है तो आप मुझसे क्वेश्चन भी कर सकते हैं। ये मेरी वीडियो आपके सामने चल रही है, इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा है तो उसको शेयर भी करें, सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें। और सब्सक्राइब करते हैं तो आपके जो है कंप्यूटर स्क्रीन पर या मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर राइट साइड में एक आइकन आया हुआ है बेल का, उसके ऊपर अगर आप क्लिक करेंगे तो आप मुझे सब्सक्राइब कर लेंगे। जैसे ही मैं नई नई वीडियोज़ यहाँ पर बनाऊंगा और आपके पास में आती रहेंगी। आपके मन में कोई सवाल आता है तो बिल्कुल आपको पूरी आज़ादी, आप लिखिए, आप बताइए मुझे कि किस टॉपिक पर आप चाहते हैं वीडियो, मैं बनाकर ज़रूर इसके ऊपर अपलोड करूँगा और आपकी हेल्प करूँगा। थैंक यू वेरी मच, धन्यवाद।